हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Ankush Dhawan और स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पे। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि 12th के बाद आप कौन-कौन से कोर्सेज कर सकते हैं। लेकिन वो बताने से पहले मेरी आप सबसे हाथ जोड़ के गुजारिश है कि आप ये मत देखिए कि शर्मा जी के बच्चे क्या कर रहे हैं, गुप्ता जी के बच्चे क्या कर रहे हैं, वो अपना काम कर रहे हैं, तो किसी भेड़ चाल में आप मत फंसिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, पहला कोर्स है शेयर मार्केट का, जिसे हम स्टॉक मार्केट का कोर्स भी कहते हैं। ये बड़ा ही ट्रेंडिंग कोर्स है। इस कोर्स में आप पचास हज़ार से लाख रुपए महीना इजीली आराम से कमा सकते हैं घर बैठे-बैठे। बस आपको अच्छी नॉलेज होनी ज़रूरी है इस कोर्स के बारे में। इस कोर्स में आप समझते हैं जितने भी शेयर होते हैं उसको खरीदा बेचा कैसा जाता है, टेक्निकल एनालिसिस क्या-क्या होते हैं स्टॉक मार्केट के, ग्राफ्स और चार्ट्स को कैसे देखा जाता है। दोस्तों, वर्ल्ड के जो फेमस इन्वेस्टर है वॉरेन बफे, वो क्या-क्या स्ट्रैटेजी यूज़ करके पैसा बनाते हैं, तो आप वो भी सीख सकते हैं। और इंडिया के जो फेमस है मिस्टर राकेश झुनझुनवाला, वो किस तरीके से इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो आप वो भी सीख सकते हैं। लेकिन आपको पहले सारी चीज़ें सीखने के लिए थोड़ा टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा। तो स्टॉक मार्केट एक ऐसा कोर्स है जिसमें अगर आप अपनी किस्मत आजमाएंगे तो अपने लक्ष्य को जरूर प्राप्त करेंगे। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला जो कोर्स है डिजिटल मार्केटिंग का। जी हाँ दोस्तों, आप तो जानते ही हैं digital marketing day by day कितना ट्रेंड करता जा रहा है और स्पेशली जब से कोरोना महामारी शुरू हुई है तब से सारी चीज़ें ऑनलाइन होती जा रही है। और आज की डेट में हम देख रहे हैं कि ई कॉमर्स का चलन भी बढ़ता जा रहा है। अब लोग बाहर जाना, खरीदना सामान को प्रेफर नहीं करते हैं, दुकानों में जाके टाइम जो है ज़्यादा स्पेंड करना। तो डिजिटल मार्केटिंग आने वाले भविष्य की एक नीड है। डिजिटल मार्केटिंग करने से आप जो है मल्टीपल तरह के करियर में अपना ग्रोथ कर सकते हैं। अब डिजिटल मार्केटिंग से आप एक अच्छे ब्लॉगर बन सकते हैं, वेब डेवलपर बन सकते हैं, वेब डिजाइनर बन सकते हैं, ईमेल मार्केटर बन सकते हैं, ई कॉमर्स मैनेजर बन सकते हैं, एसईओ मैनेजर बन सकते हो और भी बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स डिजिटल मार्केटिंग आपके लिए ओपन कर देता है। तो ये बहुत ही ट्रेंडिंग कोर्स है। आने वाले टाइम में इसकी और भी ज़्यादा डिमांड बढ़ने वाली है और भी ज़्यादा इसमें जॉब्स आपको मिलेंगी। और आप अपना चाहो तो अपनी खुद की फ्रीलांसिंग या मार्केटिंग एजेंसी खुद की घर बैठे-बैठे भी शुरू कर सकते हो। बस आपको डिजिटल मार्केटिंग के टाइम आपको प्रैक्टिस में थोड़ा फोकस करना पड़ेगा। तो जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे डिजिटल मार्केटिंग की, उतनी ज़्यादा स्ट्रैटेजी आप समझेंगे और लोगों को क्या-क्या पसंद है तो उसके बारे में अच्छे से जानेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है कोर्स बड़ा ही अच्छा कोर्स है, बड़ा ही डिमांडिंग है कोर्स, जिसको हम कहते हैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट मैनेजमेंट कोर्स। इसको हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट इंटरनेशनल बिजनेस और इंपोर्ट एक्सपोर्ट ट्रेनिंग प्रोग्राम भी कहते हैं। दोस्तों ये कोर्स सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग है। इस कोर्स को हम भी सिखाते हैं, आप चाहो तो हमसे लाइव क्लासेस भी सीख सकते हो। जैसे कि आप देख रहे हैं कि सरकार आत्मनिर्भर भारत की तरफ जोर दे रही है और कई सारे बेनिफिट्स दिए जा रहे हैं।
Import Export अगर आप सीखते हैं तो आप खुद का बिजनेस भी शुरू कर सकते हैं। हम आपको प्रोडक्ट सिलेक्शन भी करना सिखाते हैं और आप कैसे कम बजट में यानी 15 से बीस हजार मात्र से भी अपना खुद का Export Import Business शुरू कर सकते हैं। सरकार इसमें आपको तरह-तरह के फायदे देती है, जैसे कि सरकार नंबर वन इनकम टैक्स इसमें नहीं लेती है। आपको जो है अगर किसी बड़े लोन की ज़रूरत है बिजनेस शुरू करने के लिए तो उसमें आपको लोन भी सस्ते रेट पे देती है और एक्सपोर्ट इंसेंटिव्स भी देती है आपको सरकार इसमें। तो दोस्तों अगर आप इसमें करियर बनाना चाहते हो तो बहुत ही अच्छा कोर्स है, आने वाले फ्यूचर की डिमांड है। साथ ही के साथ इसमें अगर आप जॉब करना चाहते हो तो जॉब में भी करियर बना सकते हो। इसमें मल्टीपल तरह की फील्ड में जॉब कर सकते हो, जैसे कि आप Import Export एग्जीक्यूटिव बन सकते हो, मार्केटिंग मैनेजर बन सकते हो, लॉजिस्टिक्स एंड शिपिंग कंपनीज में काम कर सकते हो, आप डॉक्यूमेंटेशन का काम डॉक्यूमेंटेशन एग्जीक्यूटिव बन के कर सकते हो, परचेज मैनेजर बन सकते हो। और सबसे बड़ी बात, इसमें एलिजिबिलिटी 12th के बाद कोई भी इस कोर्स को कर सकता है। देखिए दोस्तों, अगर आपको जॉब करनी है तो मिनिमम 12th पास तो आपको होना पड़ेगा, और अगर आपको बिजनेस करना है तो जरूरी नहीं है आप 12th पास है या नहीं, आप Export Import का बिजनेस कहीं भी किसी भी उम्र में शुरू कर सकते हैं। तो इसमें आपको बिजनेस में करने में 50% से लेके 500% तक का मुनाफा होता है, क्योंकि इंटरनेशनल ट्रेड में डिमांड बहुत है, 180 प्लस देश है जिनको आप टारगेट कर सकते हो। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगला जो कोर्स है journalism and mass communication film making. दोस्तों इस कोर्स का ट्रेंड तो बहुत ही वास्ट है। आजकल आप देख रहे हो ओटीटी प्लेटफॉर्म जैसे Netflix, Amazon, MX Player, Alt Balaji etcetera, हर यूजर अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग मूवीज और वेब सीरीज देख रहा है। तो अगर आप एक अच्छे फिल्म मेकर बन जाते हो, अच्छे क्रिएटिव डायरेक्टर बन जाते हो और कंटेंट अच्छा बनाते हो, तो आप भी अपने कंटेंट को इन प्लेटफॉर्म्स में बेच सकते हो और अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो और एक अच्छा करियर सेट कर सकते हो। या आप भी अपना एक YouTube चैनल बनाकर उसे डायरेक्ट रिलीज करके YouTube से पैसा कमा सकते हो। अगर आपके पास कोई अच्छी स्क्रिप्ट है, अच्छी स्टोरी है और आपको लगता है कि वो हिट हो सकती है, तो आप YouTube पर रिलीज करो ना, आप YouTube पर उसको चला सकते हो। अगर लोग पसंद करेंगे तो आपको व्यूज तो मिलेंगे ही मिलेंगे, सब्सक्राइबर भी मिलेंगे, साथ ही के साथ आप उससे पैसा भी कमा सकते हो। आप चाहो तो इस जर्नलिज्म, मास कॉम और फिल्म मेकिंग में और भी करियर बना सकते हो, जैसे कि आप प्री प्रोडक्शन का काम कर सकते हो, पोस्ट प्रोडक्शन का काम कर सकते हो, न्यूज एंकरिंग कर सकते हो। ये भी एक बहुत ही ट्रेंडिंग कोर्स है। चलिए आगे बढ़ते हैं, पांचवा कोर्स जिसको हम कहते हैं वीडियो एडिटिंग एंड फोटोग्राफी। दोस्तों इस कोर्स की डिमांड भी धीरे-धीरे बढ़ती जा रही है और बहुत तेजी से बढ़ रही है। आजकल आप देख रहे हो कि आप कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म यूज कर रहे हो तो वीडियो मार्केटिंग का ट्रेंड, वीडियो मार्केटिंग का कल्चर बहुत तेजी से बढ़ रहा है। तो हम वीडियो देख के ज्यादा समझ पाते हैं चीज़ों को। आजकल आप ऑनलाइन एजुकेशन देख रहे हो तो वो भी वीडियो क्लासेस हो पा रही है। छोटे-छोटे बच्चे आजकल आप देख रहे हो ऑनलाइन एजुकेशन के थ्रू, वीडियो के थ्रू एक अच्छे लेवल पे अपने स्किल्स को अपग्रेड कर पा रहे हैं। तो वीडियो एडिटिंग और फोटोग्राफी जो ऐसे कोर्सेज हैं जो अगर मैं कहूँ आने वाले करियर का भविष्य है, तो इसमें भी बहुत डिमांड है। इस कोर्स को आप जो है बहुत ही आसानी से सीख सकते हो, बस आपको इसमें थोड़ा टाइम डिवोट करना पड़ेगा। अब आप देखते हैं इसमें कि आप कैसे कैसे वीडियो एडिटिंग और फोटोग्राफी कर सकते हो। जैसे कि आप अगर एग्जांपल दूं तो आप कॉमेडी वीडियोस को एडिट कर सकते हो, फनी वीडियोस को एडिट कर सकते हो, एजुकेशनल वीडियोस को एडिट कर सकते हो, sports videos, movie reviews, motivation videos बनाकर आप उसे एडिट कर सकते हो। और अपनी कोई क्रिएटिविटी आप डालना चाहो, थोड़ा मिक्स करना चाहो वीडियोस को, तो आप वो भी कर सकते हो। तो आप अगर Instagram पे अगर आप चाहो तो एक अच्छे मीमर भी बन सकते हो। आजकल आप देखते हो कोई भी नया ट्रेंडिंग टॉपिक आता है तो उसका वीडियो बन जाता है और उसका मीम बन जाता है। तो मीम मार्केटिंग में भी आप अपना करियर बना सकते हो। आप मीम मार्केटिंग के थ्रू भी महीने का लाख से दो लाख आसानी से कमा सकते हो। तो ये भी एक बहुत ट्रेंडिंग कोर्स है, मीमर मार्केटिंग इसको बोला जाता है। तो आप भी एक टॉप लेवल के मीमर्स बन सकते हो। आपके भी अच्छे खासे फॉलोअर्स अगर हो जाएं तो मीम मार्केटिंग के थ्रू, अपने चैनल के थ्रू, अपने फॉलोअर्स के थ्रू एक ब्रांड की और बहुत सारे ब्रांड्स की प्रमोशन करके पैसा भी कमा सकते हो। तो ये भी एक बहुत ट्रेंडिंग कोर्स है। लास्ट हम एक कोर्स की बात करेंगे, कुकिंग कोर्स। जी हाँ दोस्तों, अब आप सोचोगे कुकिंग कोर्स, यार ये कैसा कोर्स है, तो बहुत पुराने जमाने का कोर्स है, बहुत कॉमन कोर्स है। जी हाँ दोस्तों, आज की डेट में कुकिंग में भी बहुत डिमांड बढ़ रही है। जरूरी नहीं कि आप होटल मैनेजमेंट का कोर्स करें। आजकल आपने देखा होगा कि लोग घर पे ही बैठ के फूड मेकिंग करके खाना बना के बेच रहे हैं। बस आपको क्वालिटी एंड अच्छी सर्विस देनी है। आप चाहो तो जोमैटो, स्विगी से उनके साथ टाई अप करके घर बैठे-बैठे लाखों रुपए महीने का कमा सकते हो। और आप कुकिंग कोर्स ऑनलाइन भी सीख सकते हो या किसी प्रोफेशनल को हायर करके आप अपने घर पर ही कुकिंग कोर्स सीख सकते हो। और दोस्तों, अगर आपको देसी खाना बनाने में पकड़ बनानी है तो आप घर की महिलाएं, घर की लेडीज जो हैं, आपकी मम्मी हो सकती हैं, आपकी बहन हो सकती हैं, या अगर आपकी कोई गर्लफ्रेंड है, अगर वो आपको थोड़ा सा हेल्प कर दे तो आप उनसे भी मदद ले सकते हैं एक अच्छा खाना बनाने में, एक अच्छी रेसिपी बनाने में या एक अच्छी रेसिपी को क्रिएट करने में। और आप इस कुकिंग कोर्स को सीखने के बाद एक अच्छी टिफिन सर्विसेज भी कम बजट में शुरू कर सकते हो। आजकल आपने देखा होगा बहुत सारे पीजीज हैं, बहुत सारे ऐसी जगह हैं जहाँ पे लोग रहते हैं जिनको घर के खाने की ज़रूरत होती है, तो आप उनको टिफिन सर्विसेज के थ्रू भी टारगेट कर सकते हो। और अगर आप YouTube पर, मैं आपको एक सजेशन दूंगा, निशा मधुलिका के वीडियोस देखकर भी शुरू कर सकते हो। बड़ी कमाल की रेसिपीज बनाती हैं ये, बहुत अच्छी अच्छी रेसिपीज बनाकर देती हैं, आउटस्टैंडिंग इनकी रेसिपीज होती है। तो इनका चैनल आप देख सकते हो, निशा मधुलिका। मैं दोबारा रिपीट करता हूं, Youtube पे आप सर्च करना निशा मधुलिका के आप रेसिपीज देख सकते हो, तो आपको थोड़ा आइडिया हो जाएगा कि किस तरह के आप फूड एंड रेसिपीज ट्राई कर सकते हो।
उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए उन लोगों के साथ, उन बच्चों के साथ, उन पेरेंट्स के साथ जो अपने और अपने करियर को लेके चिंतित है, परेशान है। तो इस वीडियो से उन्हें पता चलेगा कि कौन-कौन से लेटेस्ट ट्रेंडिंग कोर्स वो 12th के बाद कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और अपना ख्याल रखिएगा।